किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसी सब्जी के बारे में जिसकी खेती करके हम बहुत ही कम समय में सक्षम किसान बन सकते हैं। दोस्तों, बहुत से ऐसे किसान हैं जो इस खेती का फ़ायदा उठाकर लखपति बन चुके हैं और सक्षम बन चुके हैं। जहाँ पर वो परंपरागत खेती करते थे वहाँ पर उन्हें कम मुनाफा मिलता था। उस परंपरागत खेती को उन्होंने छोड़कर इस खेती को आजमाया और उन्हें काफ़ी अच्छा बेनिफिट मिला। तो दोस्तों, आप भी इस खेती के माध्यम से अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं और बहुत ही कम समय में अच्छा खासा बेनिफिट ले सकते हैं इस खेती के द्वारा। और दोस्तों, कम ज़मीन में भी आप बहुत ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हैं। तो दोस्तों, आप फूल गोभी की खेती करके बहुत ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हैं। दोस्तों, इसकी खेती के बारे में पूर्ण वीडियो हम अगले वीडियो में इसकी पूरी जानकारी दे देंगे। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं कि आप किस प्रकार से खेती कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसकी खेती कब की जाती है पूरी जानकारी इस वीडियो में है। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि फूल गोभी की खेती हर एक सीजन में की जा सकती है और दोस्तों, इसके लिए पर्याप्त जलवायु की आवश्यकता होती है जो लगभग लगभग सभी क्षेत्रों में इसके अनुकूलित वातावरण ही रहता है। तो दोस्तों, इसकी अगर आप अभी जो खेती करना चाहते हैं तो आप गर्मियों में जून महीने में इसकी खेती कर सकते हैं। दोस्तों, बहुत सारे किसान भाई इसकी फूल गोभी की खेती करते हैं, परंतु वो जून महीने के एक दो सप्ताह होने के बाद इसकी जो है नर्सरी लगाते हैं। तो दोस्तों, मैं आपसे कहना चाहता हूँ, मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप जो इसकी नर्सरी तैयार करते हैं मई महीने के अंतिम सप्ताह में ही इसकी नर्सरी तैयार कर ले, जिससे कि आपकी नर्सरी 10 से 15-20 दिन में अच्छी तरीके से पौधा उगकर सही हो जाएगा, जिससे आप उसका आगे चॉप कर सकते हैं। तो दोस्तों, मई महीने के मई महीने के अंतिम सप्ताह में आप इसका नर्सरी तैयार कर ले और जून महीने में इसको जल्दी बो दे ताकि आपको जल्दी से इसकी जो है पैदावार मिल सके। तो दोस्तों, यह जो फूल गोभी की हम खेती करेंगे तो इसका जो पकने का टाइम होता है लगभग पचपन से साठ दिन में यह पूरी पककर तैयार हो जाती है। और दोस्तों, जब यह पककर तैयार होती है, अगर हम जल्दी इसकी फसल को लगाते हैं तो हमारी फसल भी जल्दी पकेगी। तो दोस्तों, अगर जल्दी पककर तैयार हो जाती है तो उस टाइम पर लगभग फूल गोभी की जो रेट होती होती है लगभग साठ से सत्तर रुपये प्रति किलो, यानी कि एक फूल में एक किलोग्राम वजन रहता है और एक किलोग्राम से ऊपर ही वजन रहता है, कम नहीं रहता है। तो अगर आपके खेत में अगर पचास हज़ार भी फूल हो तो आपको पचास हज़ार रुपये तो वो कहीं नहीं गए। इस दोस्तों, इस तरीके से हम बहुत ही कम समय में बहुत ही कम जगह में जो है अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं फूल गोभी की खेती के द्वारा। तो दोस्तों मैंने भी पहली बार पहली बार ही इस फूल गोभी का जो है प्लाट लगाया और मुझे काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिला। तो दोस्तों आप भी इसकी खेती करके बहुत ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हैं। दोस्तों आशा करता हूँ उम्मीद ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। और दोस्तों अधिक जानकारी के लिए आप कमेंट करके ज़रूर बताएँ, ताकि हम अगले वीडियो में इसके बारे में पूरी डिटेल के साथ और पूरी इसकी जो है दवाइयाँ, स्प्रे, भाई खाद वाद क्या देना है, पूरी जानकारी हम आगे की वीडियो में रिकमेंड करा देंगे। दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आएगा और आप, मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि एक बार आप इसकी खेती करके ज़रूर देखिए, बहुत ही कम समय में अच्छा खासा मुनाफा देती है, क्योंकि मैंने खुद ने आजमाया है। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।